प्यारे बच्चों, सुप्रभात। बच्चों, आज हम आपकी बुक अक्षर परिचय में से एक नए व्यंजन की पहचान करेंगे तथा उससे जुड़ी हुई एक कहानी सुनेंगे। तो आप अपनी बुक का page number 69 and 70 open कर लीजिए। नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप स्वस्थ और सुखी हैं। तो बच्चों, आजकल फिर स सर्दी का मौसम चल रहा है तो आप स सबको स स्वेटर पहनने चाहिए। और आजकल तो खूब हरी हरी स सब्जियां मिल रही हैं खाने को, और आजकल तो हमारे को स सेब भी मिल रहे हैं, और स सेब तो सेहत के लिए बहुत अच्छी चीज होते हैं। तो बच्चों, अब आप मुझे बचा बताइए कि इन बातों में कौन सा व्यंजन बार बार आ रहा था? जी हाँ, इसमें आ रहा था व्यंजन स। तो आइए मैं आपको व्यंजन स की एक कहानी सुनाऊंगी। एक दिन स सरस और स सलोनी स समुंदर के किनारे घूमने गए और उस वक्त स सुबह थी। वह स सुबह के टाइम स समुंदर के किनारे घूमने गए और उन्होंने वहां देखा एक स सपेरा जो अपने स सांप का नाच दिखा रहा था। उन्हें बहुत मजा आ रहा था और कुछ ही दूर पर वहां पड़ी थी कुछ स सब्जियां। और आपको पता है, तभी वहां आई एक स सींगों वाली गाय और वहां मेज पर पड़ा था एक लाल लाल स सेब और उस स सेब को देखकर गाय के मुंह में पानी आने लगा। और ये सब तमाशा देख रहा था वहां खड़ा हुआ एक स सारस। और स सरस और स सलोनी ने कहा कि वाह वाह, आज तो हमें स सुबह सवेरे बहुत मजा आया, और वो अपने घर चले गए। तो बच्चों, बताइए कैसी लगी आपको ये कहानी? मुझे पता है आप स सबको ये कहानी सुनकर बहुत मजा आया। तो चलिए अब आप मुझे बताइए कि स सरस और स सलोनी कहाँ घूमने गए थे? जी हाँ, वो गए थे स समुद्र के किनारे घूमने।
और अब आप मुझे बताओ कि स सपेरा किसका नाच दिखा रहा था? जी हाँ बच्चों, बिल्कुल ठीक। सपेरा अपने स सांप का नाच दिखा रहा था। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ ये कहानी आपको बहुत अच्छी लगी। ठीक है बच्चों, बाय बाय, अपना ध्यान रखिए।